हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Nani ka garden में। देखिए दोस्तों, आज मैं आपके सामने जो प्लांट लेकर आई हूँ उस प्लांट का नाम केल है और ये प्लांट बहुत ही खूबसूरत लगता है। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये, और जिसका कलर है वो भी बहुत प्यारा सा लगता है। और ये इसमें जो है ना ऑफ वाइट कलर भी आता है और ये जो है आपको नर्सरी से ट्वेंटी रुपीज़ में आसानी से मिल जाएगा। और ये देखिए बिल्कुल ये गोभी की तरह ही दिखता है, जैसे हमारी पत्ता गोभी होती है बिल्कुल वैसे ही ये दिखता है। ये कैबेज फैमिली से ही बिलोंग करता है। इसका जो है हेड नहीं बनता है जैसे पत्ता गोभी का और हमारी फूल गोभी का बनता है, इसमें सिर्फ पत्ते पत्ते ही आते हैं। ये एक हेल्थी वेजिटेबल सी है। इसके जो पत्ते होते हैं सिर्फ हम उन्हीं को ही तोड़ते हैं। इस तरह से यहाँ से जैसे इसको कट कर लेंगे, कैंची की सहायता से भी कट कर सकते हैं। और वैसे ही जब इसके पत्ते बड़े होते जाएं तो उसकी हार्वेस्टिंग करते रहना चाहिए। और जो ये छोटे पत्ते हैं ये फिर बाद में ये भी बड़े होते जाएंगे तो उस इनकी हम हार्वेस्टिंग करते रहेंगे। और इसको जो है हम छोटे से गमले में भी लगा सकते हैं और बड़े गमले में भी लगा सकते हैं। छोटे गमले में भी ये आसानी से हमारा पौधा चल जाता है। और देखिए कितना सुंदर ये पौधा लग रहा है। अब बात करते हैं इस पौधे के लिए मिट्टी की, कि इसको किस तरह की मिट्टी में हमें लगाना चाहिए। तो इसमें देखिए मैंने एक हिस्सा जो है मैंने इसमें गार्डन सोइल लिया है और एक हिस्सा जो है मैंने इसमें सैंड ली है और एक हिस्सा जो है मैंने इसमें कंपोस्ट ली है। खाद आप इसमें आधा हिस्सा भी ले सकते हो क्योंकि इससे ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती है। इस तरह की मिट्टी हमें इस पौधे के लिए बनानी चाहिए। और अब बात करते हैं इस पौधे के लिए सनलाइट की। तो इसको जो है हमें ऐसी जगह पे लगाना चाहिए जहाँ पर इसको अच्छी रोशनी मिले। इस जगह पे इसको लगाना चाहिए हमें। ये सर्दियों की सब्जी है लेकिन इसको गर्मी में भी उगाया जा सकता है। सर्दियों में इस इसकी जो ग्रोथ है वो काफ़ी तेज़ी से होती है और गर्मियों में जो है ये ज़्यादा अच्छी ग्रोथ नहीं करता है। और इसको जो है हम अगस्त के लास्ट में लगाना शुरू कर सकते हैं और सर्दियों में ये पूरा सीज़न चलती रहती है। तो इस पौधे को जो है ना पाँच छः घंटे की धूप मिलनी चाहिए, काफ़ी अच्छी ये ग्रोथ करेगा। और अब बात कर लेते हैं इस पौधे के लिए पानी की। पानी जो है हमें इसके जो ये गमले की मिट्टी है यहीं पे हमें पानी डालना है। तो आपको चेक करना कि इसके गमले की मिट्टी जो हो अच्छी तरह से सूख जाए तभी हमें इसमें पानी डालना है। इस बात का हमें ध्यान रखना है। और बात करें इस पौधे के लिए फर्टिलाइज़र की, तो जैसे मैंने आपको बताया कि इसको ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी महीने में एक बार आप इसमें वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद इसमें डाल सकते हैं। और इसे हमें अपने गार्डन में ज़रूर लगाना चाहिए। बहुत ही सुंदर सा ये पौधा है। और आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना। और आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Bye bye.